हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी अच्छे होंगे। तो बेटा हमने अभी अपने लास्ट वीडियो में प्लास्टिक के मतलब कि विभिन्न गुणों के बारे में पढ़ा था कि वो हम उसका इतना प्रयोग क्यों करते हैं, क्या कारण है। और उसमें ही बेटा एक और था, वो टॉपिक रह गया था, तो उसको मैं अभी करा देती हूँ अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने से पहले। क्या था? अग्नि से प्लास्टिक। यद्यपि संश्लेषित रेशे आसानी से आग पकड़ लेते हैं, परंतु यह जानना रोचक होगा कि आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधानों पर मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है जो उसे अग्निरोधक बनाती है। तो बेटा संश्लेषित रेशे आसानी से आग पकड़ लेते हैं, हम पढ़ चुके हैं। लेकिन क्या होता है बेटा, जो आग बुझाने वाले कर्मचारियों के कपड़े होते हैं, परिधान मैंने बताया था ना क्या किसको बोलते हैं, कपड़ों को बोलते हैं। तो जो उनके कपड़े या वस्त्र होते हैं उन पर किसकी परत चढ़ी होती है, मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है। ये एक अच्छी चीज़ तुम्हें सीखने को मिलेगी बेटा। तो ये प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है जो क्या करती है, जब वो आग को बुझाने के लिए जाते हैं ताकि उनको आग पकड़ ना सके, आग ना लग सके उनके कपड़ों में, क्योंकि संश्लेषित रेशे तो आग पकड़ लेते हैं। तो इसलिए वो क्या कौन से कपड़े पहनते हैं जिस पर किसकी परत चढ़ी होती है, प्लास्टिक की। और कौन सी प्लास्टिक की, मेलामाइन प्लास्टिक की, जो क्या होती है, एक अग्निरोधक होती है, ठीक है, आग को फैलने नहीं देती, यानी कि कपड़ों पर लगने नहीं देती, ठीक है। तो बेटा अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम क्या है, प्लास्टिक और पर्यावरण। तो चलिए बेटा, जब हम बाजार जाते हैं तो हमें प्लास्टिक अथवा पॉलीथीन थैली में लपेटी वस्तुएं मिलती हैं। यह एक कारण है कि हमारे घरों में प्लास्टिक का कचरा इकट्ठा होता रहता है। हम कुछ भी वस्तुएं बाजार से लेने जाते हैं तो हम किस चीज़ में लेकर आते हैं, प्लास्टिक में लेकर आते हैं। और हम घर पर भी अधिकतर प्लास्टिक का प्रयोग करते हैं। तुम स्कूल में भी जाते हो तब भी क्या करते हो, अपने टिफ़िन बॉक्स भी ज़्यादातर तुम्हारे किसके होते हैं, प्लास्टिक के होते हैं, ठीक है। तो फिर ये प्लास्टिक कूड़ेदान में चला जाता है। प्लास्टिक का निस्तारण एक प्रधान समस्या है। तो बेटा हम प्लास्टिक का प्रयोग तो कर रहे हैं और ये हमें इसके फ़ायदे भी आसानी से मिल जाती है, अनभिक्रियाशील होती है, ठीक है बेटा। तो इसके हर चीज़ के कुछ फ़ायदे होते हैं और कुछ नुकसान। तो बेटा इसका नुकसान क्या है कि निस्तारण नहीं हो पाता इसका, यानी कि जैसे अब तुम सब्जियां बनाते हो तो तुम सब्जियों को छीलते हो तो उनके कुछ छिलके बच जाते हैं, लेकिन बेटा अगर तुम उनको मिट्टी में दबा दोगे, मिला दोगे तो कुछ दिन बाद गल सड़ कर क्या होते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं। लेकिन प्लास्टिक ऐसा नहीं होता, प्लास्टिक जल्दी से नहीं अपघटित होता, यानी कि वो मिट्टी में नहीं मिलता, ठीक है ना। तो पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु की क्रिया द्वारा अपघटित हो जाता है, वे पदार्थ क्या कहलाते हैं, जैव निम्नीकरणीय। क्या कहलाते हैं, जैव निम्नीकरणीय। यानी कि जो प्रकृति में किसी भी जीवाणु, जीवाणु के बारे में तुम पढ़ चुके हो तो जीवाणु का क्या, क्या होता है, किसी भी चीज़ों को गला सड़ा देना, ठीक है। तो क्या करते हैं कुछ जीवाणु बेटा, जो हम प्रकृति से जो हम पेड़ पौधे हैं, जैसे मान लो कोई टूट कर गिर गया, पत्ता भी गिर गया, वो कुछ दिन बाद देखोगे वो गल सड़कर वापस से मिट्टी में मिल जाता, हमें वहाँ पर कुछ दिखाई नहीं देता, ठीक है। तो ऐसे पदार्थों को क्या बोलते हैं, जैव निम्नीकरणीय, ठीक है। वो प्रक्रिया जिसमें क्या होते हैं, जीवाणु उन पदार्थों को अपघटित कर देते हैं, तो वो प्रक्रिया क्या कहलाती है, जैव निम्नीकरणीय, ठीक है। और पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विघटित नहीं होते, ठीक है, वे पदार्थ की जो बेटा प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विघटित नहीं होते, यानी कि वो गल सड़ते नहीं हैं आसानी से, तो वो क्या कौन से पदार्थ होते हैं, जैव अनिम्नीकरणीय। क्या, जैव अनिम्नीकरणीय, ठीक है। तो दो तरीके की होती हैं बेटा ये पदार्थ, एक तो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं और जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं। तो तुमसे ये भी पूछा जा सकता है कि प्लास्टिक किस तरीके का पदार्थ है, तो बेटा वो आसानी से गल सड़ नहीं सकता, तो वो कैसा पदार्थ है, जैव अनिम्नीकरणीय, ठीक है। लेकिन जो बेटा जूट के होते हैं, जूट के बने हुए थैले जिसका प्रयोग करने के लिए आजकल हमें बोलते भी है हमारी सरकार, तो वो क्या होते हैं, वो आसानी से अपघटित हो जाते हैं, ठीक है, गल सड़ के वापस से प्रकृति में मिल जाते हैं। तो वो कौन सी कैटेगरी में आएंगे, जैव निम्नीकरणीय में। तो बेटा अब हम सारणी 3.3 में क्या देखेंगे, जो हमारे अपशिष्ट, अपशिष्ट के प्रकार हैं, या फिर हम जो भी सामान यूज करते हैं और उसके बाद जो बच जाता है अपशिष्ट, जो बेकार है, हम उसको फेंकते ही हैं, लेकिन उस फेंके हुए का क्या होता है, तो वो अपशिष्ट क्या होता है और कब तक होता है, ये सब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो अपशिष्ट प्रकार दिए हुए हैं एक उसमें लाइन में बेटा, और एक में क्या दिए हुए हैं तुम्हें, अपह्रासित होने में लगने वाला समय, कि उनको कितने, कितना समय लगता है वापस से प्रकृति में मिलने में या उनको वापस से मिट्टी में मिलने में या गलने सड़ने में, ठीक है। और फिर और उसी आधार पर हम क्या डिसाइड करेंगे, पदार्थ की प्रकृति। तो सबसे पहला है बेटा सब्जी और फलों के छिलके, बचा हुआ भोजन आदि। तो ये बचे हुए भोजन वगैरह होते बेटा, तो इनको खराब होने में, गलने सड़ने में, वापस से प्रकृति में मिलने में कितना समय लगता है, एक से दो सप्ताह का, ठीक है। तो ये कैसा हो गया, जैव निम्नीकरण, क्योंकि ये क्या हो गया, अपघटित हो गया। ऐसे ही बेटा कागज़ है, कागज़ को कितने दिन लगते हैं, कागज़ किससे बनते हैं, पौधों की पत्तियों से बनते हैं। तो पौधों की पत्तियों से बनते हैं तो बेटा वो गल सड़कर वापस से क्या होंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे। तो उनको कितना समय लगता है, दस से तीस दिन, यानी कि एक महीने तक का समय लग सकता है। तो ये भी किस में आएगा, जैव निम्नीकरणीय में। सूती कपड़ा, सूती कपड़ा भी बेटा हमें कपास से मिलता है, उसको गलने सड़ने में कितना समय लगता है, दो से पाँच माह का, और वो क्या करता है, तो वो भी किस कैटेगरी में आएगा, जैव निम्नीकरणीय में। लकड़ी भी बेटा तुम जिद्दा जानते ही हो, कोई भी लकड़ी होगी बेटा उसका टुकड़ा तुम मिट्टी में डाल दो, नमी वमी हो वहाँ पर, तो कुछ दिन में तुम देखोगे वो वापस से मिट्टी जैसी ही बन जाती है, ठीक है। और उसको कितना टाइम लगता है, दस से पंद्रह वर्ष तक का समय भी लग सकता है, ठीक है।
तो ये भी किसमें आ जाएगा? जैव निम्नीकरणीय में। ऊनी वस्त्र, ऊनी वस्त्र जो होते हैं बेटा वो भी हमें प्रकृति से ही मिलते हैं, तो उनको लगभग एक वर्ष लगता है अपह्रासित होने में, यानी कि उनको वापस से प्रकृति में मिलने में। तो ये भी क्या है? जैव निम्नीकरण। अब नेक्स्ट है बेटा टीन, एल्यूमिनियम और अन्य धातु के डिब्बे। ये बेटा जो ये धातुएं होती हैं ये हमें कहाँ से मिलती हैं? ये भी बेटा हमें मिट्टी को खोदने से तब मिलती हैं, ठीक है, प्रकृति से ही मिलती हैं ये भी हमें। तो इनको अपघटित होने में कितना समय लगता है? सौ से पाँच सौ वर्ष तक लग सकते हैं, लेकिन फिर भी ये अपघटित हो सकता है। ये क्या है? तो बेटा लेकिन इसमें कितने वर्ष लगे? सौ से पाँच सौ वर्ष, तो बहुत ज़्यादा समय लगा, तो हमारे लिए तो वो उपयोगी नहीं होने का है, ठीक है। तो ये क्या है? जैव अनिम्नीकरणीय। हम किस कैटेगरी में रखेंगे इसको? जैव अनिम्नीकरणीय में। अब नेक्स्ट बेटा क्या है? प्लास्टिक थैलियाँ। जो हम प्लास्टिक की थैलियाँ यूज करते हैं वो कित कब तक अपह्रासित होती हैं? कई वर्ष तक, मतलब कि उनका कोई फिक्स पीरियड ही नहीं है कि वो कब तक मतलब कि अपघटित होएंगी। तो इनको किस कैटेगरी में रखा जाएगा? जैव अनिम्नीकरणीय में, ठीक है। तो अब I hope तुम्हें समझ आ गया होगा कि कौन सी चीज़ें जैव अनिम्नीय अनिम्नीकरण है और कौन सी चीज़ें जैव निम्नीकरण है, ठीक है। अब बेटा नेक्स्ट है हमारा, क्योंकि प्लास्टिक अपघटित होने में कई वर्ष ले लेता है तो यह पर्यावरण हितैषी नहीं है, ठीक है। क्योंकि ये ऐसे बेटा मतलब इतने इतने वर्ष लग जाते हैं कि अगर, और हम डेली पे प्लास्टिक इतनी यूज करते हैं कि अगर हम उसको मतलब उसका एक तरह से ढेर लगाएंगे तो वो क्या होएगा, एक पूरा बड़ा पहाड़ जैसा बन जाएगा, जैसा कि तुम देखते भी हो आसपास अपने इलाकों में देखते होंगे कि कचरा इतना ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, वो गलता तो है नहीं और उसको पता नहीं कितने वर्ष लगते हैं। तो वो क्या होता है, जब तक इकट्ठा होता जाता होता जाता और जिससे कि क्या कारण बनता है, हमारी बीमारी का कारण भी बनता है और जगह भी घेर कर रखता है। इसके तो इसलिए वो पर्यावरण का हितैषी नहीं है, यह पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है। इसके अतिरिक्त जब इस संश्लेषित पदार्थ को जलाया जाता है तो पूर्णतः जलाने में लंबा समय लेता है, ठीक है। इस प्रक्रम में यह भारी मात्रा में विषैली धूम उत्सर्जित कर पर्यावरण प्रदूषित करता है। और बेटा क्या करता है ये, भारी मात्रा में विषैली धूम यानी कि धुएं को छोड़ता है, जिससे क्या होता है, पर्यावरण में प्रदूषण फैलता है। इस समस्या का समाधान कैसे किया जा सकता है? यथासंभव प्लास्टिक के उपयोग से बचिए, कपास या जूट के बने थैलों का प्रयोग कीजिए, जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय अपशिष्टों को अलग-अलग इकट्ठा करिए। देखो बेटा, हमें घर में अपने जो अपशिष्ट पदार्थ, अपशिष्ट पदार्थ क्या होते हैं, जो वेस्ट हैं, जिनका हमें अब कोई प्रयोग नहीं है, हम फेंकते हैं जिनको, तो हमें उन्हें अलग-अलग इकट्ठा करना चाहिए। जो जैसे कि अब सब्जी है, सब्जी तुमने बनाई है या कुछ भी बचा हुआ खाना है, अब वो तो वेस्ट हो गया है, तो तुम्हें बेटा उसको एक अलग जग, अलग उसमें इकट्ठा करना है, और जो प्लास्टिक है वो क्या है, जैव अनिम्नीकरणीय, वो जल्दी से अपघटित नहीं होता, तो उसको अलग इकट्ठा करना है, ठीक है। तो इन दोनों को अलग अलग इकट्ठा करोगे तो क्या होएगा बेटा, जो जैव निम्नीकरणीय थे, जो छिलके वगैरह थे, वो क्या होंगे, जल्दी से अपघटित हो जाएंगे, वो मिट्टी में मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो इनका अलग निस्तारण करिए, इसे अपने घरों में व्यवहार में लाइए। कुछ और तरीके भी सुझाइए जिनके द्वारा आप प्लास्टिक पदार्थों को उपयोग को कम करने में सहयोग दे सकते हैं। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम कम से कम प्लास्टिक की वस्तु का उपयोग करें, ठीक है। और प्लास्टिक अपशिष्ट को पुनः चक्रित करना बेहतर होगा। अधिकांश थर्मोप्लास्टिक पुनः चक्रित किए जा सकते हैं। और बेटा क्या करना चाहिए हमें, अपशिष्ट जो प्लास्टिक है जो हमने यूज कर लिया और अब उसको कुछ काम नहीं है, तो हम उसको अगर पर्यावरण में ऐसे ही फेंक देंगे तो वो वहाँ पर भी अपघटित तो होने वाली है नहीं, तो हमें उस प्लास्टिक को पुनः चक्रित करना चाहिए। पुनः चक्रित मतलब हमें उसको क्या करना चाहिए, दोबारा से साफ़ करके पिघाल के उसको दोबारा से कोई अन्य वस्तु बनाकर उसको प्रयोग में लाना चाहिए। अधिकांश थर्मोप्लास्टिक पुनः चक्रित किए जा सकते हैं। जिन वस्तुओं का पुनः चक्रण किया जा सकता है उनकी सूची बनाइए। पुनः चक्रण के समय कुछ रंग प्रदान करने वाले अभिकर्मक मिला दिए जाते हैं। जो तुम वो बेटा <coughs> बोटल्स देखते हो पानी की अलग अलग कलर की प्रयोग करते हो, तो बेटा ये सब क्या होता है, कई बार ये बोतल होती हैं जो कमज़ोर कमज़ोर सी होती हैं बेटा, कुछ होती हैं हार्ड और कुछ क्या होती है बहुत सॉफ्ट होती हैं, मुड़ भी जाती हैं, तो वो क्या होती है पुनः चक्रित प्लास्टिक के द्वारा बनी होती हैं, ठीक है। इससे पुनः चक्रित सामग्री का उपयोग विशेष रूप से खाद्य पदार्थों के संचयन हेतु सीमित हो जाता है। एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में फोर आर सिद्धांत को याद रखिए, उपयोग कम करिए, ठीक है बेटा, कम से कम प्लास्टिक का उपयोग करिए। दूसरा पुनः उपयोग करिए, उसको जितना ज़्यादा हो सके बार बार प्रयोग करिए और पुनः चक्रित करिए। अब उसका बार बार प्रयोग कर लिया है तो वो अपघटित तो होगी नहीं, तो उसको क्या करोगे, दोबारा से पिघाल कर कोई और वस्तु बनाकर उसको प्रयोग में ला सकते हैं। और पुनः प्राप्त करिए, और क्या हो बेटा, दोबारा से उसको प्राप्त करिए, ठीक है। इस प्रकार की आदतें विकसित करने से हम क्या हो सकते हैं, पर्यावरण के हितैषी हो सकते हैं, यानी कि हम अपने पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचा सकते हैं। क्या आपने कोई ऐसा कचरे का ढेर देखा है जहाँ पशु विशेष रूप से गाय कचरा खा रही है? खाद्य अपशिष्ट खाने के प्रक्रम में ये पशु पॉलीथीन की थैलियाँ और खाद्य पदार्थों के रैपर भी निगल जाते हैं। ऐसा बेटा तुम देखते होंगे आसपास जो हमारे गली में पशु घूमते रहते हैं, जैसे गाय वगैरह, वो क्या करते हैं, तुम कचरा थैलियों में डालकर उसको फेंक देते हो। वहाँ पर क्या करती है, उस कचरे में से गाय वगैरह बेटा जो सब्जी वगैरह के छिलके वगैरह उनको क्या करती हैं, खाती हैं, जिसकी वजह से वो कई बार क्या करती है, पॉलीथीन को भी निगल लेती हैं और वो उनको क्या करती है, श्वसन तंत्र में जाकर फंस जाती है, जिससे उनको सांस लेने में प्रॉब्लम आती है। कुछ उनके आमाशय में इकट्ठी होने लगती है, जिसकी वो गलती तो है नहीं, जिसकी वजह से क्या होता है बेटा, उनकी मृत्यु हो सकती है।
लापरवाही से इधर उधर फेंकी गई पॉलीथीन की थैलियाँ नालियों में को रोक देती हैं। कभी कभी हम बहुत अधिक लापरवाही दिखाते हैं कि चिप्स, बिस्किट और अन्य खाद्य पदार्थों के रैपर सड़क पर, उद्यानों अथवा पिकनिक के स्थानों पर भी फेंक देते हैं। क्या हमें ऐसा करने से पहले सोचना नहीं चाहिए? एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में आप क्या उपाय सुझाते हैं जिससे सार्वजनिक स्थल स्वच्छ और प्लास्टिक मुक्त रहें? एक तो बेटा हमें कम से कम प्रयोग करना चाहिए और अगर हम प्रयोग कर रहे हैं तो हमें उसे एक उचित स्थान पर ही डालना चाहिए ताकि वहाँ से उसको ले जाया जा सके पुनः चक्रण के लिए, पुनः प्राप्त करने के लिए, पुनः उपयोग करने के लिए। ठीक है। अब बेटा देखो, यहाँ पर हमें कुछ बस बातें सीखनी चाहिए। प्लास्टिक की थैलियाँ जलाशयों में अथवा सड़क पर नहीं फेंकनी चाहिए। खरीदारी के लिए जाते समय एक सूती कपड़े का थैला या जूट को लेकर जाना चाहिए ताकि हम प्लास्टिक को ना प्रयोग कर सकें। प्लास्टिक पदार्थों का उपयोग कम से कम करिए। उदाहरण के लिए प्लास्टिक के स्थान पर हम स्टील से बने भोजन रखने के डब्बों का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है। तो बेटा यहाँ पर हमारा थर्ड चैप्टर संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि तुम्हें अच्छे से समझ आ गया होगा। बेटा मैंने अपनी तरफ से तुम्हें पूरा समझाने की कोशिश की और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो तुम मुझे मुझे बता सकते हो। तब तक के लिए बेटा धन्यवाद।